Hello dear friends and students, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma teaching point के ऊपर। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, कल 4 अक्टूबर 2020 है और कल 4 अक्टूबर 2020 से UPSC Prelims के एग्ज़ाम स्टार्ट हैं। तो कल UPSC Prelims 2020 जो है अपीयर होने जा रहा है। तो उसके लिए मैं आपको कुछ important tips and tricks आपको बताना चाहता हूँ, आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, जो कि मुझे काफ़ी इंपॉर्टेंट लगे UPSC examination की दृष्टि से। ये ये टिप्स जो है वो UPSC नहीं बल्कि आप कोई भी एग्ज़ाम देते हैं उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर आपको मैं छः टिप्स बताऊंगा, यानी कि सिक्स नंबर ऑफ टिप्स मैं आपको बताऊंगा जो कि UPSC examination के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट पॉइंट है कलेक्शन ऑफ न्यू बुक्स। देखिए, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को एक फोबिया होता है। क्या होता है कि एग्ज़ाम से पहले वो काफ़ी सारी बुक्स को इकट्ठा करना स्टार्ट करते हैं, नई नई बुक्स लाते हैं। उनको ये लगता है कि हो सकता है इस बुक में से एग्ज़ाम आ जाए या फिर हो सकता है कि सेकंड वाली बुक में से एग्ज़ाम आ जाए। तो इस तरह से क्या है कि वो कलेक्शन ऑफ न्यू बुक्स करते हैं। तो दोस्तों, जो आपके पास है अवेलेबल, जो आपने पूरे साल जो पुस्तकें पढ़ी है, आप उन्हीं पुस्तकों से अपनी परीक्षा की तैयारी करें। नई बुक्स लाने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। न्यू बुक्स से क्या होगा, आपके अंदर एक मेंटेलिटी चेंज होगी, आपके ऊपर एक स्ट्रेस आएगा कि आप जैसे मान लो आप हिस्ट्री की नई बुक ले आए हैं, आप जियोग्राफी की नई बुक ले आए हैं, आप एंथ्रोपोलॉजी की नई बुक ले आए हैं, आप सोशोलॉजी की नई बुक ले आए हैं, तो उससे क्या होगा कि आपके ऊपर एक स्ट्रेस बढ़ेगा। उससे क्या होगा, आपने जो पीछे जो पढ़ी हुई पुस्तकें हैं ना तो आप उनको रिवाइज़ कर पाओगे और ना ही आप नई बुकों को कवर कर पाओगे। फिर आपके माइंड पे एक स्ट्रेस रहेगा कि यार टाइम काफ़ी कम है और ना ही तो मेरे से ये बुक कवर हुई, ना ही मेरे से पहले वाली बुक कवर हुई। तो आपके पास जो प्रीवियस बुक्स है ना, आप उन्हीं से पढ़ना चालू रखिए, आप उन्हीं से पढ़ना कंटिन्यू रखिए। तो कलेक्शन ऑफ न्यू बुक्स नहीं लानी है, जो बुक्स हैं आपके पास उन्हीं को आप पढ़ते रहिए, उन्हीं को बार बार आप रिवाइज़ करते रहिए, ठीक है। आपने वो सुनी होगी कहावत कि लाखों बुकों को एक बार पढ़ना और एक बुक को लाखों बार पढ़ने में दिन रात का अंतर होता है। जैसे मान लो एक इंसान 20 बार नई नई बुक्स पढ़ रहा है और एक इंसान एक पुस्तक को 20 बार पढ़ रहा है और एक इंसान 20 पुस्तकों को एक बार पढ़ रहा है, तो 20 बुक्स को एक बार रीड करने से बेटर ये है कि आप एक बुक को 20 टाइम्स रीड करें, यानी कि एक पुस्तक को आप 20 बार उसको एनालाइज करें, वो ज़्यादा बेटर रहता है। आप जितने भी UPSC टॉपर्स वगैरह हैं, जो रैंक होल्डर्स हैं, उनकी आप राय जानोगे, उनके आप इंटरव्यूज़ देखोगे, तो उसके अंदर उन्होंने एक बात पे काफ़ी ज़्यादा फोकस और जोर दिया हुआ है कि सैकड़ों बुकों को एक टाइम पढ़ने से अच्छा है कि एक बुक को सैकड़ों बार पढ़ लिया जाए, ठीक है। तो ये मेंटालिटी आपके अंदर होनी चाहिए। कलेक्शन ऑफ न्यू बुक्स बिल्कुल भी नहीं करनी है। अपने ऊपर भरोसा रखिए, आपकी जो स्टडी मटेरियल है उसके ऊपर भी आप भरोसा रखिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या आता है? नेक्स्ट पॉइंट आता है प्रॉपर रिवीजन। जी हाँ, सेकंड पॉइंट है प्रॉपर रिवीजन। प्रॉपर रिवीजन कैसे करनी है? आपने देखा होगा काफ़ी बार एग्ज़ाम के डर से या फियर फोबिया से बच्चे जो है वो रिवीजन नहीं कर पाते हैं। तो कोई भी एग्ज़ाम है वो विदाउट रिवीजन नहीं होता है। विदाउट रिवीजन एग्ज़ाम आप क्रैक करने की सोचेंगे तो नहीं हो पाएगा। आपके लिए रिवीजन जो है वो most and most important topic है। रिवीजन, रिवीजन किस वे से करें? प्रीवियस ईयर के पेपर्स आप उठाएं, उनके अंदर जो क्वेश्चंस दिए हैं उनको सोल्व करें। तो जो रिवीजन है उसका काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है किसी भी एग्ज़ाम के अंदर। काफ़ी बार क्या होता है कि जो कैंडिडेट्स यानी कि एस्पिरेंट्स हैं वो रिवीजन नहीं करते हैं, न्यू मटेरियल को पढ़ने की कोशिश करते हैं। उन्हें ये लगता है कि हो सकता है हमारा एग्ज़ाम उसके अंदर से आ जाए, बट ऐसा नहीं होता है। आपको एक सिलेबस वेल डिफाइन किया हुआ होता है जो भी एग्ज़ाम होता है उससे पहले, तो सिलेबस के ऊपर फोकस करके आपको उसको बेटर रिवीजन करनी है। जो भी आपने टॉपिक्स पढ़े हैं ना, मान लो हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड टॉपिक्स थे, बट आपने हंड्रेड में से सेवेंटी यानी कि सेवेंटी आउट ऑफ हंड्रेड टॉपिक्स आपने कवर किए हैं, तो आप उन बजाय थर्टी पेंडिंग टॉपिक्स को पढ़ने की बजाय आप उन सेवेंटी टॉपिक्स पे ज़्यादा फोकस करें, उनको रिवाइज़ करें, वो ज़्यादा बेटर रहता है। किसी भी एग्जाम में लिखने के लिए वो रिवीजन जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेटर रहती है, ठीक है। तो ये था आपका सेकंड पॉइंट। थर्ड पॉइंट क्या आता है? Previous years paper. Previous year के जो क्वेश्चन पेपर्स हैं आप उनको एक बार उठाइए, उनके एक जो पॉइंट है, जो तरीका है, उसको आप एनालाइज कीजिए कि किस तरीके से पेपर आ रहा है, किस तरीके से एग्जाम लिए जा रहे हैं और किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं। कई बार क्या होता है क्वेश्चन हमें समझ में आ जाता है, बट उसके जो ऑप्शंस होते हैं ना वो काफ़ी मतलब पजलिंग टाइप होते हैं। ऑप्शंस के अंदर लोग काफ़ी पजल हो जाते हैं। तो उसके लिए क्या है, आपको प्रीवियस ईयर के पेपर्स उठाने हैं और try to solve fifty to sixty M C Qs per day. आपको पचास से साठ एम सी क्यू क्वेश्चन यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिसे आप हिंदी में मीडियम वाले बहुवैकल्पिक प्रश्नों के नाम से भी जानते हैं, उन्हें आप सोल्व करने की कोशिश कीजिए। पचास से साठ क्वेश्चन आप पर डे सोल्व करेंगे तो आपकी जो रीडिंग और आंसर सिलेक्शन जो हैबिट्स हैं वो आपकी क्या है, वो आपकी इंप्रूव हो जाती है। तो फिफ्टी से सिक्सटी क्वेश्चन पर डे आपको सोल्व करने हैं एम सी क्यूज़। जैसे कि मान लो आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आप UPSC Prelims के पिछले टेन ईयर्स के यानी दस सालों के प्रीवियस ईयर पेपर्स को आप सोल्व कीजिए। उसके बाद में फोर्थ जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है फियर और नेगेटिविटी। काफ़ी बार देखने को मिलता है कि जो स्टूडेंट्स हैं, जो एस्पिरेंट्स हैं, उनके अंदर क्या है, फियर और नेगेटिविटी काफ़ी रहती है। फियर और नेगेटिविटी इन द सेंस, जैसे कि मैं तो फर्स्ट टाइम कर रहा हूँ, फर्स्ट टाइम मेरा होगा या नहीं होगा, इतना ज़्यादा सिलेबस है, मैं कैसे कवर कर पाऊँगा। तो फियर और नेगेटिविटी काफ़ी रहती है लोगों के अंदर, वो आपको बिल्कुल भी नहीं रखनी है। फियर और नेगेटिविटी आपको बिल्कुल भी नहीं रखनी है। आपको बी सेल्फ कॉन्फिडेंट होकर एग्जाम के अंदर बैठना है।
आपके अंदर फियर होगा, फोबिया होगा एग्जाम के प्रति, तो आप उस एग्जाम को कभी भी सक्सेसफुली क्रैक नहीं कर पाएंगे। सक्सेसफुली क्रैक करने का एक ही जरिया है, आप अपने अंदर पॉजिटिव थिंकिंग यानी कि प्लस पॉइंट्स को ऐड करें, ना कि माइनस पॉइंट्स को। तो फियर और नेगेटिविटी को आपको नेग्लेक्ट ही कर देना है। फियर और नेगेटिविटी आपके माइंड के अंदर नहीं होनी चाहिए, नेगेटिव थॉट नहीं होनी चाहिए कि पहली बार में तो किसी का ही नहीं होता, मेरा कहाँ से हो जाएगा, इतने बड़े बड़े टॉपर्स बैठे हैं, इतने इंटेलिजेंट बच्चे बैठे हैं, उनका नहीं होगा तो मेरा कैसे हो जाएगा। काफ़ी बार होता है ना कि हमारे पड़ोस में उस लड़की ने तैयारी की थी UPSC की, उस लड़के ने तैयारी की थी UPSC की, उसका नहीं हुआ, हमारा कैसे हो जाएगा, वगैरह वगैरह। ये फालतू के जो नेगेटिव थॉट्स हैं ना, उनको आपको साइड में रखना है। जो फियर है आपके अंदर उनको आपको साइड में रखना है। तो फियर और नेगेटिविटी का आपके माइंड में बिल्कुल भी नाम भी नहीं आना चाहिए। अपने एग्जाम preparation की डिक्शनरी से ही फियर और नेगेटिविटी को हटा दो, ठीक है। तो फोर्थ पॉइंट आपका ये है। फिफ्थ पॉइंट क्या है, डू रेगुलर एक्सरसाइज। आपको क्या करनी है, रेगुलर एक्सरसाइजेस करती रहनी है। जैसे कि मान लो योगा कर लिया, व्यायाम कर लिया, इससे क्या होगा, आपकी जो माइंड है उसके अंदर क्या होगा, ऑक्सीजन की प्रॉपर इनहेलिंग होगी। आपके माइंड को किसी भी चीज़ को सोल्व करने के लिए ऑक्सीजन की नीड होती है, ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है आपके मस्तिष्क को, यानी कि आपके दिमाग को। अब ऑक्सीजन कब मिलेगी, जब आप खुल के एक्सरसाइज करेंगे, जब आप सुबह सुबह टहलेंगे तो आपके माइंड में ऑक्सीजन इनहेल होगी, ठीक है। इनहेल आउट हेल का जो प्रोसेस चलेगा उसकी वजह से क्या होगा, आपका जो माइंड का स्टेमिना है, जो थिंकिंग पावर है आपकी, वो बढ़ेगी। और थिंकिंग पावर बढ़ने से क्या होगा, आपकी जो डिसीजन टेकिंग जो कैपेबिलिटी है ना, निर्णय लेने की जो क्षमता है आपकी, फैसले लेने की जो क्षमता है आपकी, वो आपकी इंक्रीज होगी। और UPSC के अंदर क्या है, आपकी डिसीजन मेकिंग पावर ही देखती है UPSC कि कोई भी बंदा कितने एक्टिव माइंड से कोई भी डिसीजन ले पाता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको ये फिफ्थ पॉइंट करना है, डू रेगुलर एक्सरसाइज। आपको रेगुलरली एक्सरसाइज करते रहना है, ठीक है। तो ये था आपका फिफ्थ पॉइंट। सिक्स्थ और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, take proper diet for healthy mind. अब माइंड है भाई, माइंड को हेल्थी रखना है, तो उसके लिए क्या है, अगर आप खाना अच्छा खाएंगे तो आपका माइंड भी हेल्थी रहेगा, आपकी बॉडी भी हेल्थी रहेगी। कहीं ऐसा ना हो कि मतलब कई बार होता है ना कि ख़राब खाना खा लिया, एग्जाम का दिन है जी और हम बीमार हो गए हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो क्या है, आपको प्रॉपर डाइट लेनी है अपने माइंड की हेल्थी पोजीशन को बनाए रखने के लिए, उसको वहाँ पे स्टेबल करने के लिए। आपका माइंड हेल्थी होगा, आपकी डाइट प्रॉपर होगी, तो उससे क्या होगा, आपका जो माइंड की जो कैपेबिलिटी है, डिसीजन टेकिंग कैपेबिलिटी, जैसा कि मैंने पहले बताया, वो आपकी स्ट्रॉन्ग रहेगी। तो डाइट और एक्सरसाइज के ऊपर आपको खास फोकस रखना है। ऐसा नहीं कि आप सारे दिन किताबों के अंदर ही घुसे रहें, डाइट का भी ध्यान रखें और अपनी स्लीपिंग टाइम का भी ध्यान रखें। ऑल्दो आठ घंटे की नींद आप एग्जाम से पहले लेके जाएं, ठीक है। स्लीपिंग टाइम, डाइट और एक्सरसाइज का आप ध्यान रखें, उसके बाद में आप पढ़ाई का भी पूरा ध्यान रखें, ठीक है। <clears throat> तो proper diet for healthy mind. Diet के अंदर कैसे, जैसे मान लो कार्बोहाइड्रेट खा लिए, प्रोटीन्स खा लिए, ठीक है, विटामिन वाली चीज़ें खा ली, इनको खाने से क्या होगा, आपके दिमाग की स्फूर्ति जो है और आपकी बॉडी की जो फुर्ती है वो बनी रहेगी। और UPSC आपको पता है थ्योरेटिकल पेपर होता है, prelims तो चलो एमसीक्यूज होता है, बाद में आपके मेंस वगैरह थ्योरेटिकल होते हैं, उसके अंदर आपका लिखने का स्टेमिना होना चाहिए। और स्टेमिना कब बनेगा, जब बॉडी हेल्थी होगी तब बनेगा, ठीक है। तो ये हैं आपके छः के छः इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं UPSC aspirants को प्रदान करना चाहता हूँ, जो मैं UPSC aspirants को देना चाहता हूँ ये पॉइंट्स।
मेरा ये वीडियो बनाने का मेन मकसद यही है कि मेरी वजह से अगर छः पॉइंट्स की वजह से अगर किसी की हेल्प होती है तो उससे बड़ा काम कोई भी नहीं होगा। तो दोस्तों बेस्ट ऑफ लक आपको, हैप्पी जर्नी फॉर यूपीएससी। ये थे आपके सिक्स पॉइंट्स जो हम इस वीडियो में हमने डिस्कस किया है, इनको आप ध्यान में रखिएगा। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी हो तो यार एक लाइक तो बनता है उन एस्पायरेंट्स के लिए जो यूपीएससी में जा रहे हैं। दोस्तों वो कहते हैं ना कि बड़ा काम करना और बड़ा काम करने की सोचना दोनों फ़र्क होता है। आपने अगर बड़ा काम करने की सोच ली ना तो आप वो बड़ा काम कर ही लोगे, आप वो बड़ा काम कर लोगे, ठीक है। जैसे कि मान लो आपने अगर यूपीएससी का सोचा है ना, वो भी बहुत बड़ी बात है, ठीक है। आईएएस बनने का सोचना बहुत बड़ी बात होती है। बड़ा काम करने के लिए इतनी एनर्जी नहीं चाहिए जितना बड़े काम को सोचने के लिए एनर्जी चाहिए। जितना बड़े काम को करने के लिए जो सोच हमें लगानी पड़ती है ना, जो सोच मेंटेलिटी हमें बनानी पड़ती है, जो मेंटेलिटी, उसके लिए जो हमें एनर्जी चाहिए उसको हमें स्टेमिना बूस्ट करना है, ठीक है। तो बड़े काम को करना और बड़े काम को करने के लिए हमें फैसला लेना, ये काफ़ी हिम्मत वाली बात होती है। तो आपने वो फैसला लिया है, आपकी इस फैसले को मैं दिल से सल्यूट करता हूँ। So best of luck for your career opportunities. Thank you. Wish you a very happy journey and best of luck to all aspirants of UPSC Prelims 2020. Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।